Good morning students, welcome to my YouTube channel mathematics with avi garg. Students, आज हम कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं integral के। अभी तक हम काफ़ी एग्जांपल्स अटेम्प्ट कर चुके हैं, आज कुछ और एग्जांपल देखिए। बिना टाइम वेस्ट किए हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हमने इंटीग्रेट करना है ई की पावर, ई क्या होता है, एक्सपोनेंशियल, ठीक है। ई की power five log x minus e की power four log x, e की पावर में है, ठीक है, five log x upon e की power three log x minus e की power two log x. Okay, हमने इसे करना है इंटीग्रेट। बताइए कैसे करेंगे। अभी तक हमने ऐसा क्वेश्चन एक भी नहीं किया, ई की पावर में सब लॉग वगैरह दिया हुआ, ऐसा क्वेश्चन हमने नहीं करा है, ठीक है। तो देखो इस क्वेश्चन को करेंगे कैसे। सबसे पहली बात, हमने एक लॉग वाला क्वेश्चन किया था, उसमें मैंने आपको बताया था लॉग की कुछ प्रॉपर्टीज़। क्या प्रॉपर्टीज़ बताई थी मैंने आपको, ये देखिए मैंने आपको ये प्रॉपर्टीज़ बताई थी कुछ लॉग की। क्या बताया था मैंने इसमें, दोबारा देख लेते हैं। लॉग एम एन, एम और एन मल्टीप्लाई में है, यहाँ इसको आप लिख सकते हैं log m plus log n. अगर लॉग एम अपॉन एन हो, ये डिवाइड में है एम अपॉन एन, ठीक है, एम के डिवाइड में एन दिया हुआ है, तो log m n, m upon n का आप क्या लिख सकते हैं, log m minus log n, ठीक है। लॉग ए की पावर एक्स, ए कोई भी कांस्टेंट है, इसे आप क्या लिख सकते हैं, एक्स लॉग ए। यहाँ मैं क्या बताना चाह रही हूँ कि लॉग के अंदर जो भी टर्म है, यानी जिस पे भी आप यहाँ आप ए की पावर एक्स पे लॉग अप्लाई कर रहे हो, तो जो ए की पावर एक्स है, जो पावर में टर्म होती है वो लॉग से बाहर आ जाती है। तो एक्स यहाँ पावर में है तो एक्स बाहर आ गई लॉग ए, ठीक है, मैंने आपको ये बताया था। तो अब इसी चीज़ का यहाँ यूज़ होगा। मैंने आपको और भी फार्मूलाज बताए थे लॉग के, ठीक है। मैंने यहाँ क्या बताया था कि लॉग माइनस एक्स पे डिफाइन नहीं होता है, लॉग हमेशा पॉजिटिव वैल्यू पे डिफाइन होता है। लॉग माइनस एक्स की आप वैल्यू नहीं निकाल सकते, लॉग एक्स की निकाल सकते हैं। एक्स की यहाँ कुछ भी वैल्यू हो सकती है, कोई भी आर्बिट्रेरी, ठीक है। जैसे मैंने एग्जाम्पल के लिए बताया था लॉग माइनस दो, माइनस वाले टर्म है ना, तो आप इसका लॉग नहीं निकाल सकते। देखो लॉग ए और बी, ये बी क्या है, बेस लॉग का, और ए पे हमने अप्लाई करा लॉग, तो इसको आप किस तरह से लिख सकते हो कि log a upon log b, इस तरह से भी लिख सकते हो आप, ठीक है। इस तरह से लिखा हो ए की power log a x, a की पावर में लॉग एक्स है, यहाँ पे ए है जो इस लो वाले लॉग का बेस है, ठीक है। इसको आप कैसे लिख सकते हो, एक्स, एक तरह से ऐसे समझ सकते हो कि इस ए से ये वाला लॉग ए है तो कैंसिल हो गया, बचा सिर्फ एक्स। ये सिर्फ समझने के लिए, बट होता क्या है, मैंने आपको प्रॉपर्टी बताई थी, यदि बेस और यहाँ पे जो टर्म है वो सेम होती है तो इसकी वैल्यू होती है वन, ठीक है। तो उस हिसाब से आप सोच सकते हो कि लॉग ए एक तरह से कैंसिल हो गया और इसकी वैल्यू हो गई वन, ठीक है। तो ये चीज़ ध्यान रखो, ए की पावर लॉग ए एक्स की वैल्यू क्या होती है, एक्स। ऐसे ही जैसे ए के लिए यहाँ बेस क्या है, ए, अगर ई हो जाए तो बेस, इसकी वैल्यू एक्स होगी। लॉग वन की वैल्यू ज़ीरो होती है, इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा यूज़ आती है, इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने आपको यहाँ बता दिया, ठीक है। ये मैंने आपको बता ही दिया, बेस और ये टर्म सेम हो जाए तो इसकी वैल्यू वन हो जाती है। तो अगर बी के लिए ए के लिए ऐसा है तो अगर बेस ई हो जाए तब भी लॉग इसकी वैल्यू, लॉग ई की वैल्यू वन हो जाएगी, ठीक है। अब देखो, अब हम देखते हैं अपने क्वेश्चन की ओर। तो यहाँ हमारा कौन सी वाला लॉग की प्रॉपर्टी यूज आ रही है, पावर वाली। मैंने आपको बताया ना अभी लॉग ए की पावर एक्स कैसे बताया था, ए अंदर रहता है, जो पावर एक्स है वो बाहर आ जाती है, ठीक है। तो देखो मैंने आपको बताया ए की पावर, देखो मैं आपको बताती हूँ दोबारा, देखो क्या है लॉग ए की पावर एक्स, यहाँ पर एक्स लॉग है, तो हमारे यहाँ पर एक क्या दिया हुआ है फाइव लॉग एक्स, ठीक है। तो आप इसको किस तरह से लिख सकते हो, लॉग एक्स की पावर फाइव, ठीक है। यही चीज़ है, यहाँ पर टर्म जे वाली रहती है, पावर बाहर आ जाती है, तो हमें ये वाली टर्म दी हुई है, हम इससे ये वाली टर्म बना रहे हैं, ठीक है। तो इसको क्या लिख दोगे, इस वाले टर्म को integration ई की पावर लॉग एक्स की पावर फाइव, ठीक है। देखो एक्स की पावर फाइव है तो कैसे होएगा, फाइव आगे आ जाएगा लॉग ए, ठीक है। इस वाली टर्म बन रही है, तो इसको बस अब इसको भी इसी तरह से लिख लीजिए। क्या होगा, ई की पावर फोर पावर में चल जाएगी, लॉग एक्स की पावर फोर अपॉन, अब थ्री है ये पावर में चल जाएगा, ठीक है। तो ई की power log x cube minus e की पावर लॉग एक्स स्क्वायर, ठीक है। हमने इसे पावर में भेज दिया बाहर। अब हमने करना है इसका integration. ओके स्टूडेंट्स, अब देखिए मैंने अभी आपको प्रॉपर्टी क्या बताई, यहाँ पर इस लॉग का बेस क्या होता है, ई। याद रखो जो हमें integration में लॉग यूज़ करते हैं इसमें बेस ई ही चलता है, लिखो चाहे मत लिखो, अंडरस्टूड है। अब मैंने आपको क्या प्रॉपर्टी बताई थी, लॉग ई और ई, इसकी वैल्यू क्या होती है वन। और एक और प्रॉपर्टी बताई थी ई की पावर लॉग ई और यहाँ एक्स है तो ये वैल्यू क्या आती है एक्स, ठीक है। अब यहाँ कौन सी प्रॉपर्टी यूज हो रही है स्टूडेंट्स, यही चीज़ यहाँ याद रखने की है। यहाँ हमारी प्रॉपर्टी कौन सी यूज है, ई लॉग ई, इसकी वैल्यू क्या होगी एक तरह से वन सोच सकते हैं हम, तो बचेगा क्या एक्स की पावर फाइव, यही प्रॉपर्टी यूज हो रही है, ठीक है। ई से ही एक तरह से हट गया सोच सकते हैं, और वैल्यू आ गई एक्स। तो आप इसको क्या लिख देंगे सिंपल, एक्स की पावर फाइव माइनस, ऐसे ही इसकी वैल्यू वन हो गई, माइनस एक्स की पावर फोर अपॉन ये क्या हो गया एक्स क्यूब और ये क्या हो गया माइनस एक्स स्क्वायर। देखा कितना इजी क्वेश्चन हो गया यदि हमें लॉग की प्रॉपर्टीज याद हो तो।
ठीक है स्टूडेंट्स, देखो अब x की पावर फोर कॉमन आ रहा है तो x की पावर फोर को कॉमन ले लीजिए, x की पावर फोर क्या बचेगा, x minus one, ठीक है, अपॉन क्या है, कॉमन आएगा एक्स स्क्वायर, तो एक्स स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया, क्या बची एक्स माइनस वन। अब देखो एक्स माइनस वन से एक्स माइनस वन कैंसिल हो गया, यहाँ फोर पावर है, यहाँ टू पावर है, तो ऊपर क्या बचा टू पावर, तो एक्स की पावर फोर एक्स की एक्स स्क्वायर से डिवाइड जाएगा तो क्या आएगी एक्स स्क्वायर डी एक्स। ठीक है, अब एक्स स्क्वायर का क्या होता है हम तो अच्छे से जानते हैं, अभी तक हम कितने क्वेश्चन कर चुके हैं। एक्स की पावर एन का क्या होता है, एक्स की power n plus one upon n plus one, x square का क्या हो जाएगा x cube upon cube plus constant of integration c. Answer. कितना इजी क्वेश्चन है, बस हमें लॉग की प्रॉपर्टी याद होनी चाहिए। ठीक है, देखो नेक्स्ट क्वेश्चन और देखते हैं, काफ़ी सारे क्वेश्चंस करेंगे, कंसेप्ट क्लियर होते जाएंगे, जितने क्वेश्चन करोगे मैथ में इतने को आपके कंसेप्ट क्लियर होंगे। ठीक है, यहाँ हमने integration करना है एक्स की power four plus x square plus one upon x square minus x plus one. ठीक है, इसे करना है आपको इंटीग्रेट। अब देखो यहाँ हम वही यूज आएगा जो हमने लास्ट लेक्चर में हमने पढ़ा था, आ, कौन सा मेथड, डिवाइड मेथड, भाग विधि। क्या था भाग विधि में, मैंने आपको बताया था यदि ऊपर वाले की पावर, यहाँ पर मैक्सिमम पावर क्या है, मैक्सिमम डिग्री क्या है एक्स की फोर, यहाँ क्या है स्क्वायर। ठीक है, तो मैंने आपको क्या बताया था, यदि ये ऊपर वाले में अंश में यदि हर से पावर ज़्यादा आ जाती है, बराबर आ जाती है, तो हम भाग विधि का यूज़ करते हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया था, देखो दोबारा दिखाती हूँ। देखो मैंने आपको क्या बताया था, हिंदी में देखते हैं पहले, यदि परिमेय बीजगणितीय फलन दिया गया हो तो तथा अंश की घात हर की घात से बड़ी हो या फिर बराबर हो तो हम भाग विधि का उपयोग करते हैं। ठीक है, if rational algebraic function, rational यानी कि अपॉन में, जिस तरह से हमें क्वेश्चन में दिया हुआ है ना, एक्स की power four plus x square plus one upon x square minus x plus one, upon में दिया हुआ है, इसका मतलब रैशनल फंक्शन है। और एल्जेब्रिक का मतलब आप जानते ही हैं, जो एक्स के फॉर्म में फंक्शंस दिए होते हैं, वेरिएबल के फॉर्म में एल्जेब्रिक फंक्शन होते हैं। सो इस तरह से कोई हमें एल्जेब्रिक फंक्शन दिया हुआ हो, ठीक है, और degree of numerator is greater than और इक्वल टू, या तो ग्रेटर देन हो या फिर इक्वल टू, इन दोनों में से कुछ भी हो, ठीक है। एंड की जगह आप लिख सकते हैं और भी, ठीक है, एंड से आप सोचोगे कि ग्रेटर देन और इक्वल टू दोनों होने चाहिए, नहीं और लिख लीजिए, इससे कंफ्यूजन नहीं होगा। या तो degree of numerator degree of denominator से बड़ी हो या फिर बराबर हो, तब हम भाग विधि का यूज़ करते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, भाग विधि होती क्या है, अंश अपॉन हर, यानी कि न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। इस फॉर्म में हमें क्वेश्चन दिया होगा तो हम इसको किस तरह से लिख लेंगे, भागफल यानी कि क्वोशेंट प्लस शेषफल अपॉन हर, शेषफल यानी कि रिमाइंडर। ठीक है, हम इस टर्म को इस टर्म में चेंज कर लेते हैं तो हमारा क्वेश्चन इजी पड़ जाता है। इस टाइप से हमने क्वेश्चन लास्ट लेक्चर में किए थे। ठीक है, देखो आज इस लेक्चर में भी एक और क्वेश्चन हम इस तरह का कर रहे हैं।
यह हमारा क्या है, एक्स की पावर फोर, यहाँ क्या है एक्स स्क्वायर, यानी कि पावर ज़्यादा है, ठीक है, ऊपर वाले की। अब बराबर होती तब भी हम भाग विधि का यूज़ करते, तो सिंपल भाग विधि का यूज़ करना है तो निकालो भागफल क्या होगा, रिमाइंडर क्या होगा, यानी कि शेषफल। तो डिवाइड कर लीजिए x square minus x plus one, ठीक है, किस में डिवाइड करना है हमको, एक्स की power four plus x square plus one, यही चीज़ है, ठीक है, लिख लिया हमने ये डिवाइड, ठीक है। अब डिवाइड करो, डिवाइड कैसे करोगे, फर्स्ट टर्म क्या है, यहाँ एक्स स्क्वायर, यहाँ एक्स की पावर फोर, यानी कि एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है, एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर लीजिए, क्या आएगा, x square into x square, x की पावर फोर माइनस है यहाँ पर तो माइनस आ गया, एक्स को एक्स स्क्वायर से करा तो क्या आएगा एक्स क्यूब, और प्लस वन मल्टीप्लाई हो रहा है एक्स स्क्वायर से, यानी कि प्लस एक्स स्क्वायर, ठीक है। साइन चेंज करो, ये मेथड हम पढ़ चुके हैं, पहले टेंथ क्लास में पढ़ते हैं स्टूडेंट्स, फिर भी मैं आपको बता रही हूँ आपको समझ आए। जैसे देखो साइन चेंज करना है कंपलसरी होता है, मैंने आपको लास्ट लेक्चर में भी समझाया था, इसीलिए हमने यहाँ एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करा है पॉजिटिव एक्स स्क्वायर से, माइनस से करते तो यहाँ पे माइनस आ जाता, फिर साइन चेंज करते तो यहाँ क्या आता प्लस, ठीक है। यहाँ साइन चेंज किस हिसाब से करते हैं, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस, यहाँ माइनस है तो यहाँ प्लस, यहाँ प्लस है तो यहाँ माइनस, ठीक है। अब देखो मैं क्या कह रही हूँ, यहाँ माइनस से मल्टीप्लाई करते तो यहाँ क्या आता माइनस, फिर आप साइन चेंज करते तो यहाँ क्या आ जाता है प्लस, तो यहाँ भी प्लस ये भी प्लस, तो ये दोनों ऐड हो जाते हैं, हमें कट करते हुए चलना है, कैंसिल करते हुए चलना है। सो अब देखो ये प्लस ये माइनस कैंसिल, देखो ये प्लस एक्स स्क्वायर और ये माइनस एक्स स्क्वायर, ठीक है, तो ये कैंसिल हो गया, हमें क्या बचा यहाँ प्लस एक्स क्यूब और प्लस वन, ठीक है। अब क्या करना है हमें, अब x से मल्टीप्लाई करो, x cube है ना, यहाँ एक्स स्क्वायर है तो हमें मल्टीप्लाई करना पड़ेगा x से, तो x से मल्टीप्लाई कर दीजिए, x cube minus x square plus x, x cube minus x square plus x, ठीक है। साइन चेंज करिए, माइनस प्लस माइनस, ये कैंसिल हो गया, बचा क्या हमारा plus x square minus x और ये प्लस का वन, ठीक है। साइन चेंज करें ना हमने, माइनस कोई ना रहेगा, अब साइन चेंज कर दिया यानी कि प्लस एक्स स्क्वायर, ये माइनस एक्स और ये प्लस वन, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो यहाँ क्या है हमारा x square minus x plus one, और ये तो सेम लग रहा है, तो हम किससे मल्टीप्लाई कर देंगे प्लस वन से, प्लस वन से मल्टीप्लाई करेंगे यानी कि सेम चीज़, तो x square minus x plus one, sign change कर दिए, minus plus minus, cancel out cancel out cancel out, क्यों, ये माइनस है ये प्लस एक्स है कैंसिल, ये प्लस एक्स स्क्वायर ये माइनस एक्स स्क्वायर कैंसिल, ये प्लस वन है ये माइनस वन है कैंसिल, शेषफल क्या आ गया हमारा ज़ीरो।
ठीक है। अब मैंने आपको क्या फॉर्मूला बताया था, इसको किस तरह से लिखते हैं आप, भागफल यानी कि कोशिएंट प्लस शेषफल यानी कि रिमाइंडर अपॉन हर। भागफल क्या है हमारा, ये रहा, तो लिख लीजिए x square plus x plus one, भागफल लिख लिया हमने एज इट इज, ठीक है, प्लस शेषफल, रिमाइंडर क्या बचा हमारा जीरो, यानी कि प्लस जीरो अपॉन हर, हर यानी कि डिनोमिनेटर, डिनोमिनेटर क्या है हमारा ये, तो लिख लीजिए x square minus x plus one. हमने इसको इस तरह से लिख लिया, integration डी एक्स, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखो जीरो में इसका डिवाइड जा रहा है, इसका मतलब जीरो, ये टर्म तो हो गई, हट गई, तो ये किसके बराबर आ गया, हमें किसका integration करना है, x square plus x plus one का, ये टर्म तो जीरो हो ही गई, डी एक्स। इसका integration हम जानते हैं एक्स की पावर एन वाले फॉर्मूले से, कौन सा फॉर्मूला, एक्स की पावर एन का क्या फॉर्मूला होता है स्टूडेंट्स, एक्स की पावर एन डी एक्स का, एक्स की power n plus one upon n plus one, ठीक है, याद रखिए formula. एक्स स्क्वायर है यहाँ, एन की जगह क्या है टू, क्या हो जाएगा x cube upon three plus यहाँ क्या है वन, तो एक्स की power one x square by two plus यहाँ क्या है one d x, integration of d x क्या होता है एक्स, मैंने आपको पहले ही बताया था, आप इससे भी कर सकते हो। वन को आप क्या लिख सकते हो, एक्स की पावर जीरो, ठीक है, एक्स की power zero is equal to क्या होता है वन, किसी की भी पावर जीरो हो तो उसकी वैल्यू होती है वन, तो आप इसकी एक्स की पावर जीरो लिखोगे इसको, यहाँ पर इस फॉर्मूले से करो आप एक्स की पावर जीरो का integration, इस फॉर्मूले में एन बराबर क्या है यहाँ जीरो, ठीक है, तो यहाँ पर रख दो एन बराबर जीरो, क्या आएगा एक्स की पावर जीरो प्लस वन यानी कि x upon zero plus one यानी कि वन यानी कि एक्स। तो integration ऑफ ये किसका करा है हमने वन का, एक्स की पावर जीरो का, तो इसीलिए मैं बोलती हूँ इसका एक्स होता है, ठीक है, समझ आया ना कैसे होता है, तो मैं इसलिए याद रखिए, बार बार ये सब करने की ज़रूरत नहीं है, सिंपल लिख दीजिए डी एक्स का क्या होता है x plus constant of integration c आता ही है, तो ये हो गया हमारा आंसर। कितना इजी क्वेश्चन था, समझ आया स्टूडेंट्स। देखिए नेक्स्ट फॉर्मूलाज को रिवाइज करने के लिए मैं आपको एक क्वेश्चन देती हूँ, करिए इसको फटाक से। Integration करना है हमने sec square x plus cosec square x, integrate कीजिए स्टूडेंट्स इसको, यदि आपको फॉर्मूले याद हैं तो आप इसको फटाक से कर देंगे। Sec square x plus cosec square x, दो सेकंड लगनी चाहिए स्टूडेंट्स आपको। सेक स्क्वायर एक्स का क्या होता है integration tan x, tan x. Cosec square x का क्या होता है integration माइनस कॉट एक्स। इसमें तो कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, इसलिए मैंने बोला दो सेकंड में हो जाएगा। हम आपको फार्मूलाज में बता चुके हैं इसका integration और इसका integration, ठीक है। So tan x minus cot x plus constant of integration c, answer कितना जल्दी हो गया नहीं। देखिए नेक्स्ट नेक्स्ट है हमारे integration करना है हमें one upon one plus x square d x. क्या होता है स्टूडेंट इसका integration, बताइए, फॉर्मूला रिमाइंड कीजिए। One upon one plus x square क्या होता है इसका integration, टेन इनवर्स एक्स, या फिर इसको हम एक तरह से और लिख सकते हैं plus constant of integration c तो आएगा ही, या आप इसको एक तरह से और कैसे लिख सकते हो, माइनस, सोचिए बताइए बताइए, कॉट इनवर्स एक्स, ठीक है, cot inverse x plus c. मैंने आपको बताया था फार्मूलाज में, इसको दो तरह से लिख सकते हो, तो टेन इनवर्स एक्स या फिर कॉट की फॉर्म में लिखना है तो minus cot inverse x plus constant of integration c. Remind किया हमने यहाँ फॉर्मूले, ठीक है, बीच में रिमाइंड करते रहेंगे हम फार्मूलाज जैसे आपको अच्छे से लर्न हो जाए। तो देखिए नेक्स्ट, नेक्स्ट हमारे इंटीग्रेट करना है टू एक्स की power four plus seven x cube plus six x square, ठीक है, upon x square plus two x. इसका स्टूडेंट्स हमें करना है integration. बताइए कैसे करेंगे, जो मैंने आपको बताया था अभी भाग विधि डिवाइजर मेथड, मैंने जो लास्ट लेक्चर में बताया था, बट उसे आपको दोबारा बता दिया है, उस हिसाब से आप कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। यहाँ पावर है फोर, यहाँ है टू, यानी कि न्यूमरेटर की पावर ग्रेटर देन है डिनोमिनेटर की पावर से, अंश की पावर हर की पावर से ज़्यादा है, इक्वल होती तब भी हम भाग विधि का यूज़ करते हैं। तो सिंपल भाग विधि का यूज़ कर लीजिए। X square plus two x, किसमें डिवाइड करना है हमने, टू एक्स की power four plus seven x cube plus six x square, ठीक है। यहाँ है एक्स स्क्वायर, यहाँ है टू एक्स की पावर फोर, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे हम, टू एक्स स्क्वायर से, ठीक है, जब भी सेम टर्म बनेगी फर्स्ट, तो टू एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर को मल्टीप्लाई किया तो क्या आ जाएगा, टू एक्स की power four plus two x को टू एक्स स्क्वायर से करा तो क्या आएगा, दो दूनी चार और एक्स है एक्स स्क्वायर यानी कि एक्स क्यूब, सो क्या आएगा, चार एक्स क्यूब, ठीक है। साइन चेंज करो, माइनस माइनस, ये कैंसिल आउट हो गया, ये प्लस सात है माइनस चार है, सात में चार गए तीन, तो क्या बचा तीन एक्स क्यूब प्लस क्या है हमारा सिक्स एक्स स्क्वायर, तो लिख लीजिए सिक्स एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखो यहाँ क्या है एक्स स्क्वायर, यहाँ क्या है थ्री एक्स क्यूब, तो किससे मल्टीप्लाई करेंगे इसे, थ्री एक्स से, तो थ्री एक्स से मल्टीप्लाई कर लीजिए, थ्री एक्स से एक्स स्क्वायर को करा तो क्या आएगा three x cube, three x को इससे करो तीन दूनी छः एक्स स्क्वायर प्लस छः एक्स स्क्वायर, ये तो कंप्लीट कैंसिल हो गया स्टूडेंट्स, ठीक है। प्लस है ये माइनस है कैंसिल, ये प्लस सिक्स एक्स स्क्वायर है, ये माइनस सिक्स एक्स स्क्वायर है, कैंसिल आउट, शेषफल रिमाइंडर क्या बच गया हमारा जीरो, ठीक है। तो मैं किस फॉर्मूले से भाग विधि के फॉर्मूले से हम इसे कैसे लिखेंगे, अंश अपॉन हर, यानी कि न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। इसको आप लिख सकते हो भागफल प्लस शेषफल अपॉन हर, यानी कि quotient plus remainder upon denominator. तो लिख लीजिए भागफल क्या है हमारा, two x square plus three x, two x square plus three x plus शेषफल अपॉन हर, शेषफल क्या है जीरो, तो जीरो में हर का भाग दोगे एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स का क्या आएगा जीरो ही, जीरो में किसी का ही डिवाइड कर लो भाई जीरो ही आता है, तो प्लस क्या आएगा जीरो। हमने इसने करना है इंटीग्रेट, बताइए कैसे करेंगे, एक्स की पावर एन से टू कांस्टेंट बाहर आ जाएगा, मैंने आपको प्रॉपर्टी बताई थी कांस्टेंट integration से बाहर आ जाता है, एक्स स्क्वायर का क्या हो जाएगा एक्स क्यूब बाय थ्री। अब तो स्टूडेंट्स आपको याद हो जाने चाहिए फार्मूलाज, हम काफ़ी बार यूज़ कर चुके हैं, एक्स की पावर एन का तो एटलीस्ट होना ही चाहिए। थ्री एक्स क्या होगा, थ्री एक्स का क्या होगा x square by two plus zero, तो कुछ होना ही नहीं है, plus constant of integration c, ये आ गया हमारा आंसर। कितना इजी क्वेश्चन था, ठीक है। देखो एक और next question, sine cube x minus cos cube x upon है sine square x into cos square x, इसका हमने करना है integration. कैसे integration करेंगे स्टूडेंट्स इसका, देखो मैंने आपको बताई थी नीचे अगर इस तरह की टर्म हो मल्टीप्लाई वाली तो सिंपल आप अलग अलग अप्लाई कर ले करो, अलग अलग अप्लाई मतलब साइन क्यूब एक्स में अलग से डिवाइड इसका माइनस कॉस क्यूब एक्स में अलग से डिवाइड, ठीक है। उससे क्या होता है कुछ टर्म कैंसिल आउट हो जाती हैं। देखो यहाँ कैंसिल हो रहा है, क्वेश्चन देख के हमें पता लग रहा है, यहाँ साइन क्यूब एक्स है, यहाँ साइन स्क्वायर एक्स है, तो दो टर्म कैंसिल हो रही है, ठीक है, दो साइन कैंसिल हो रहे हैं, यहाँ से दो कॉस कैंसिल हो रहे हैं, ठीक है। सिंपल लिख लो कैसे, साइन क्यूब एक्स अपॉन, इस तरह के क्वेश्चन स्टूडेंट्स हम पहले भी कर चुके हैं, sine square x cos square x और डी एक्स, integration भी हमने अलग अलग अप्लाई कर दिया, cos cube x upon sine square x cos square x और डी एक्स। अब देखो यहाँ क्यूब है यहाँ स्क्वायर है, एक टर्म कैन दो टर्म कैंसिल हो गई, दो साइन कैंसिल हो गए, ऊपर क्या है क्यूब नीचे स्क्वायर, तो ऊपर क्या बचेगा एक sine x, sine x upon cos square x, ठीक है, डी एक्स माइनस यहाँ कॉस क्यूब है यहाँ कॉस स्क्वायर है, तो ऊपर क्या बचा एक कॉस, तो cos x upon sine square x d x, ठीक है। अब देखो यहाँ हमारा आएगा formula use, sine x upon cos square x, यानी कि दो कॉस एक्स हैं तो इसको एक कॉस एक्स ले लो पहले, sine x upon cos x क्या होता है स्टूडेंट्स, पहले भी मैं आपको बता चुकी हूँ, टेन एक्स, ठीक है। अब एक और कॉस एक्स बचा है, वन अपॉन कॉस एक्स क्या होता है सेक एक्स, बताया था मैंने आपको, सेक एक्स को आप क्या लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस एक्स, और sine x upon cos x इसकी वैल्यू क्या होती है टेन एक्स, ठीक है, याद रखिए मैंने आपको पहले ही बता चुकी हूँ। तो इससे हमने लिख लिया माइनस कॉस अपॉन दो साइन है नीचे, तो एक तो हमने लिया cos x upon sine x, क्या होता है कॉट एक्स, ठीक है, और एक साइन और बचा वन अपॉन साइन एक्स क्या होता है, कॉसेक एक्स, ठीक है। डी एक्स तो स्टूडेंट्स हमने लिखा ही नहीं, डी एक्स लिख लीजिए मल्टीप्लाई में, स्पेस नहीं है आगे ही लिखना आप, मैं यहाँ लिख रही हूँ, ठीक है। अब देखो टेन एक्स सेक एक्स का integration क्या होता है, मैंने बताया हुआ है आपको, बताइए, सेक एक्स, ओके। तो टेन एक्स सेक एक्स का integration क्या हो गया, sec x. Cot x cosec x क्या होता है इसका integration students, minus cosec x, minus पहले से बाहर है तो क्या आ जाएगा, प्लस कॉसेक एक्स, ठीक है, plus constant of integration c. ये आ गया हमारा आंसर। कितनी जल्दी आ गया, कुछ भी नहीं, बस हमें फॉर्मूला पता होना चाहिए टेन एक्स सेक एक्स का और कॉट एक्स कॉसेक एक्स का, जो हमें पता है, हम फर्स्ट लेक्चर में देख चुके हैं, ठीक है स्टूडेंट्स। देखिए देखो नेक्स्ट लेते हैं हम, हमने इंटीग्रेट करना है tan x plus cot x, इसका square, tan x plus cot x का होल स्क्वायर दे रखा है, हमने करना है इसको इंटीग्रेट। कैसे करेंगे स्टूडेंट्स, मैंने आपको बताया था टेन एक्स और कॉट एक्स अगर दिए हुए हैं तो सबसे पहले इनको साइन और कॉस में चेंज कर लो। साइन और कॉस से हमारा क्वेश्चन इजी हो जाता है, जल्दी हो जाता है। तो टेन एक्स को हम क्या लिख सकते हैं, sine x upon cos x लिख लीजिए, sine x upon cos x plus cot x को हम क्या लिख सकते हैं, cos x cos x upon sine x, ठीक है। Trigonometry के फॉर्मूले हैं सीधे सीधे। कॉट एक्स को क्या लिखा, cos x upon sine x, इसका क्या है स्क्वायर, इसे करना है integrate d x. Simple LCM ले लीजिए, एलसीएम में क्या आ जाएगा sine x cos x, integration क्या बचेगा साइन एक्स कॉस एक्स, ठीक है, अपॉन क्या आएगा, यहाँ पे कॉस एक्स है तो यहाँ पे डिवाइड करोगे कॉस एक्स में साइन एक्स कॉस एक्स का तो क्या हो जाएगा साइन एक्स, सीधे एलसीएम ले रहे हैं, कुछ भी नहीं कर रहे, तो साइन स्क्वायर एक्स प्लस यहाँ साइन एक्स से साइन एक्स कैंसिल हो गया, डिवाइड करो अपने एलसीएम ऐसे ही लेते हैं, साइन एक्स कॉस एक्स में साइन एक्स का डिवाइड करोगे क्या बचेगा कॉस एक्स, कॉस एक्स को इस वाले ऊपर वाले से मल्टीप्लाई करते हैं, ऊपर भी कॉस एक्स ही है तो क्या आ जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, ठीक है। इसका चल रहा है हमारा स्क्वायर और डी एक्स। देखो मैंने आपको फॉर्मूला बताया था sine square x plus cos square x, इसकी वैल्यू होती है वन, ठीक है, और वन का स्क्वायर तो क्या हुआ वन ही बचा, नीचे वाले का हो जाएगा स्क्वायर, इज इक्वल टू क्या लिख देंगे आप वन अपॉन साइन स्क्वायर नहीं सॉरी साइन एक्स और कॉस एक्स, ठीक है। यहाँ हमारा स्क्वायर है, ऊपर लिख लो चाहे इन दोनों पे अलग अलग अप्लाई कर दो, अभी हम ऊपर लिख देते हैं और डी एक्स, ठीक है। अब देखो अलग अलग अप्लाई कर लो, स्क्वायर अलग अलग लिख दो, one upon sine square x cos square x और डी एक्स हमने करना है इसका integration. अब देखो इसका integration करने के लिए हमें दोबारा ऊपर कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। इस one upon sine square x cos square x का ऐसे ही नहीं कर सकते, तो वन की जगह दोबारा formula यूज़ कर लो। वन की जगह आप लिख सकते हैं sine square x plus cos square x, क्योंकि sine square x plus cos square x की वैल्यू होती है वन, ठीक है। तो लिख लो दोबारा वन की जगह sine square x plus cos square x, ठीक है, upon sine square x cos square x चल ही रहा है, sine square x cos square x, और इसका हमने करना है integration आ गया डी एक्स, ठीक है। अब साइन स्क्वायर एक्स में अलग लिख दो, sine square x upon sine square x cos square x plus cos square x के अपॉन में अलग लिख दो, ठीक है। मैं आपको बता चुकी हूँ इस तरह से लिख सकते हैं, तो अलग अलग अप्लाई कर लीजिए, sine square x upon sine square x cos square x, ठीक है, प्लस अलग अलग integration अप्लाई कर दिया, cos square x upon sine square x cos square x d x, ठीक है। अब देखो साइन स्क्वायर एक्स से साइन स्क्वायर एक्स कैंसिल हो गया, क्या बचा one upon cos square x और one upon cos square x किसके बराबर हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स के, ठीक है। Sec x is equal to क्या होता है वन अपॉन कॉस एक्स, तो हम स्क्वायर ही तो कर रहे हैं, तो कॉस स्क्वायर एक्स और यहाँ सेक स्क्वायर एक्स, तो one upon cos square x इसको आप क्या लिख देंगे sec square x d x, ठीक है, प्लस integration चल ही रहा है। देखो कॉस स्क्वायर एक्स से कॉस स्क्वायर एक्स कैंसिल हो गया, one upon sine square x, one upon sine square x की वैल्यू क्या होती है कॉसेक स्क्वायर एक्स, ठीक है, तो लिख लीजिए कॉसेक स्क्वायर एक्स और integration. अब देखो सेक स्क्वायर एक्स का integration क्या होता है स्टूडेंट्स, रिमाइंड कीजिए, सेक स्क्वायर का integration, सेक स्क्वायर एक्स का integration क्या होता है टेन एक्स, ठीक है, तो सेक स्क्वायर एक्स का integration लिख लीजिए, मैं यहाँ लिख रही हूँ, सेक स्क्वायर एक्स का integration क्या आ जाएगा टेन एक्स, इक्वल टू में चल रहा है, ठीक है, टेन एक्स, और cosec square x, cosec square x का integration क्या होता है माइनस कॉट एक्स, ठीक है, so minus cot x plus constant of integration c. यही हमारा आंसर है। कितना इजी क्वेश्चन है, ठीक है। इस तरह का क्वेश्चन हम पहले भी कर चुके हैं, जहाँ वो जो हमारा क्वेश्चन था हमने उसमें किया था कि integration of one upon sine square x cos x, इसका integration निकालो तो हमारी यही वैल्यू आई थी, ठीक है। तो हमारे यहाँ भी तो यही है, इसीलिए मैं आपसे बोल रही हूँ पहले वाले क्वेश्चंस को बार बार स्टूडेंट्स कर लीजिए अपनी नोटबुक में, अगर जितनी बार रिविजन करोगे ना उतनी बार आपको वो याद होता रहेगा, आप क्वेश्चन भूलोगे नहीं, क्योंकि उसी क्वेश्चन को मैंने यहाँ दोबारा बताया आपको रिपीट, ठीक है। ये क्वेश्चन हम पहले कर चुके हैं, तो इसका integration समझ आया। तो integration of tan x plus cot x का होल स्क्वायर, इसका integration क्या होता है tan x minus cot x plus constant of integration c, ठीक है। ये हो गया हमारा आंसर। इजी क्वेश्चन था स्टूडेंट्स। तो बार बार स्टूडेंट्स फार्मूलाज को और जो हम लास्ट क्वेश्चंस कर चुके हैं उनको आप बार बार रिपीट कर लीजिए, जैसे कि आपकी प्रैक्टिस होती रहेगी। जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही अच्छा है, integration उतना ही अच्छे से आपको क्लियर होता जाएगा, ठीक है स्टूडेंट्स। तो thank you, thank you so much. Next lecture में हम और भी अलग टाइप के क्वेश्चंस करेंगे। ये वाला टाइप हमारा यहाँ पर हमने काफ़ी सारे क्वेश्चन कर चुके हैं, बीच बीच में मैं आपको रिमाइंड कराती जाऊंगी और भी क्वेश्चंस करेंगे, बट नेक्स्ट लेक्चर में हम एक और टाइप पढ़ेंगे कि उस टाइप के क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करेंगे, ठीक है। मैं आपको पूरा बताऊंगी, उसमें फार्मूलाज हैं कुछ, उनको बताऊंगी और उससे रिलेटेड क्वेश्चंस बताऊंगी, ठीक है स्टूडेंट्स। तो thank you, thank you so much. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर लीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको आने वाले सभी नोटिफिकेशन मिलते रहें। Thank you so much students, bye bye.